प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने सोमवार को कहा कि उन्होंने हाल ही में बेंगलुरु में चीनी लिंक वाली 12 संस्थाओं पर तलाशी अभियान चलाया और लगभग पाँच दशमलव पिचासी करोड़ रुपए जब्त किए। ये कंपनियां चाइनीज ऐप कीप शेयर के जरिए पार्ट टाइम नौकरी दिलाने और उनसे पैसे वसूलने के बहाने मासूम युवकों को ठग रही थी। इस प्रकार एकत्र किए गए धन का उपयोग क्रिप्टो मुद्राओं को खरीदने के लिए किया गया था। ईडी ने दक्षिण सीएन पुलिस स्टेशन बेंगलुरु शहर में पार्ट टाइम नौकरी धोखाधड़ी से संबंधित एक मामले में दर्ज प्राथमिकी के आधार पर मनी लॉन्ड्रिंग जांच शुरू की। ईडी को जांच में पता चला कि कुछ चीनी लोगों ने कीप शेयर नामक मोबाइल ऐप के जरिए भोले भाले लोगों, ज्यादातर युवाओं को धोखा दिया था, जिसने उन्हें पार्ट टाइम नौकरी देने का वादा कर उनसे पैसे एकत्र किए थे। इन चीनी व्यक्तियों ने भारत में कंपनियों का गठन किया और कई भारतीयों को निदेशक, अनुवादक, मानव संसाधन प्रबंधक और टेलीकॉलर के रूप में भर्ती कराया। उन्होंने भारतीय व्यक्तियों के दस्तावेज प्राप्त किए और उनके दस्तावेजों का उपयोग करके बैंक खाते खोले। मामले में जानकारी देते हुए अधिकारी ने बताया कि इस ऐप के जरिए निवेश के नाम पर जनता से भी पैसा इकट्ठा किया। युवाओं को मशहूर हस्तियों के वीडियो पसंद करने और उन्हें सोशल मीडिया पर अपलोड करने का काम दिया गया था। जब टास्क पूरा हो जाता था तो वे प्रति वीडियो बीस रुपए का भुगतान करते थे, जिसे कीप शेयर वॉलेट में जमा किया जाना था। पुलिस द्वारा दायर चार्जशीट के अनुसार बयानवे आरोपियों में से छह चीनी और ताइवान के नागरिक हैं, जो पूरे घोटाले को नियंत्रित कर रहे थे।